Hello friends, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो के अंदर कोई मैकेनिकल पार्ट या मैकेनिकल थ्योरी मैं आपको नहीं बताने वाला, क्योंकि एयर हैंडलिंग रिलेटेड जो वीडियोस थी मैंने काफ़ी बना भी दी हैं और आपने देख भी ली होंगी। तो इस वीडियो में एयर हैंडलिंग का जो दूसरा पोर्शन है, जो इन सारे मैकेनिकल पार्ट को चलाने का काम करता है या एनर्जी देता है, जो कि है आपकी इलेक्ट्रिकल सप्लाई, तो उससे रिलेटेड इस वीडियो में हम देखने वाले हैं AHU की जो WIRING होती है, चाहे वो कंट्रोल की हो चाहे वो आपकी पावर की हो, तो उससे रिलेटेड जो पार्ट्स होते हैं, किस तरीके की WIRING होती है, और एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि हर एक पैनल के अंदर आपको देखने को मिलेगा, जो कि ये है सामने CONTACTOR, इसके बारे में भी डिटेल में जानेंगे। एक प्रैक्टिकल तौर पे आपको दिखाऊंगा कि CONTACTOR किस तरीके से वर्क करता है। तो आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो उससे पहले आपको मैं बता दूं, जो हमारे एयर हैंडलिंग यूनिट होते हैं उसके अंदर आपने ज़रूर देखा होगा जो मोटर्स होती है, आपको मैं दिखा देता हूँ। जो मोटर लगी होती है उसमें थ्री फेज़ की सप्लाई आती है। अगर आप यहाँ सामने देख पा रहे होंगे, ये जो आप मोटर देख पा रहे हैं जो ब्लोअर को घुमाने का काम करती है, उसमें थ्री फेज़ की सप्लाई दी जाती है। अब वो थ्री फेज़ की सप्लाई के लिए आपको अलग से एक पैनल की ज़रूरत होती है। उसके साथ साथ इसमें जो मेन सप्लाई दी जाती है उसमें आपको जो पार्ट देखने को मिलते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। तो ये उसका एयर हैंडलिंग यूनिट का पैनल है, तो इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये इसकी पहले मेन सप्लाई का पैनल है, जहाँ से थ्री फेज़ की सप्लाई आती है। सबसे पहले इसके अंदर आती है। बाहर की तरफ से आपको मैं कुछ बता देता हूँ ये कौन-कौन से पार्ट्स हैं। तो ये एम्पियर मीटर है, ये वोल्ट मीटर है, और ये इंडिकेटर्स हैं आर वाई बी फेज़ के, यानी कि जो तीन सप्लाई आती है थ्री फेज़ की सप्लाई, वो इस इंडिकेटर से पता चल जाती है। अभी यहाँ पर सप्लाई नहीं आ रही है इसलिए ये बंद है। तो ये इंडिकेटर्स के लिए ऑन ऑफ का टोगल स्विच दे रखा है, आप सामने देख पा रहे होंगे। इससे आप इन इंडिकेटर्स को ऑन ऑफ कर सकते हैं। साथ ही में सिलेक्टर स्विच दिया गया है, जिससे आप उसको ऑफ are, यानी कि जो ये एम्पियर मीटर है इस पे आप रीडिंग देख सकते हैं किसी भी फेज़ पे कि कितना एम्पियर ले रहा है या कितनी वोल्टेज आ रही है इस सिलेक्टर स्विच के थ्रू। साथ में ये मेन सप्लाई का सिलेक्टर स्विच है, जिससे कि आप इसकी मेन यानी कि जो सप्लाई आ रही है इस पैनल के अंदर उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो अंदर की तरफ से अगर मैं आपको बताऊं तो ये रहा वो मेन सप्लाई का स्विच, जिससे कि हम इसको ऑन ऑफ करते हैं। ऊपर की तरफ यहाँ पर फ्यूज़ लगे हुए हैं तीन। तो ये आप सामने जो देख पा रहे हैं ये राउंड शेप में जो स्ट्रक्चर है, इसको कहते हैं हम सीटी। सीटी क्या काम करता है, ये करंट को डिडक्ट करता है, यानी कि इसके थ्रू जो एम्पियर मीटर होता है, अभी मैंने आपको दिखाया था सामने, ये जो एम्पियर मीटर है इस पर रीडिंग शो होती है। ये वायर, ये एक राउंड इसके अंदर से घुमा के वायर निकाली जाती है। आप ये देख पा रहे होंगे ये जो येलो वायर है इसके अंदर से एक राउंड घुमा के फिर आती है बाहर की तरफ। तो ये सिटी डिडक्ट करता है कि उसमें से कितने एम्पियर किसी वायर से लिए जा रहे हैं, यानी कि जो सिस्टम आपने लगाया है, जिस सिस्टम के लिए आपने इसको लगाया है, वो कितना एम्पियर वायर से ले पा रहा है। और इसके थ्रू रीडिंग शो होती है कहाँ पर, एम्पियर मीटर पे।
उसके बाद ये बार हैं जिस पे आप देख पा रहे होंगे, ये बार पे डायरेक्ट सप्लाई आएगी, जो थ्री फेज़ की सप्लाई है आप वहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो ये सप्लाई इससे आती है और फिर यहाँ पर सिटी से होते हुए निकलती है। उसके बाद जाती है वो कंट्रोलिंग पैनल में, नीचे आप देख पा रहे होंगे। ये तो था हमारा मेन पैनल जहाँ पर थ्री फेज़ की सप्लाई आ रही थी। उसके बाद ये है, आप सामने देख पा रहे हैं, ये है कंट्रोलिंग का, जहाँ पर जो पार्ट्स हैं वो कंट्रोलिंग पार्ट्स लगे हुए हैं। ये भी Ahu का एयर हैंडलिंग यूनिट का ही है। इसमें भी दो इंडिकेटर हैं ऑन ऑफ के, ग्रीन और रेड। उसके बाद एक मेन स्विच जहाँ से आपको इसको पूरी तरीके से जो इसकी मेन सप्लाई है उसको बंद कर सकते हैं या काट सकते हैं और उसको ऑन कर सकते हैं। उसके बाद दो पुश बटन हैं, ये देख पा रहे होंगे स्टार्ट और स्टॉप के। उसके बाद एक टोगल स्विच है ऑन ऑफ करने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं अंदर। तो ये है इसकी मेन सप्लाई जिस पे आप तीन फ्यूज़ लगे हुए देख पा रहे होंगे, जहाँ से थ्री फेज़ की सप्लाई आ रही है। उसके बाद आगे जाके वो थ्री फेज़ की सप्लाई जाती है इस CONTACTOR CONTACTOR पे, जिसके ऊपर हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये रहा आपका CONTACTOR पीछे की तरफ, ये आगे की तरफ एन ओ एन सी का एडिशनल ब्लॉक है, नीचे की तरफ ओवरलोड की रिले है। तो जो मेन सप्लाई है वो यहाँ आप देख पा रहे होंगे, ये इधर की तरफ ये आप थ्री फेज़ की सप्लाई देख पा रहे होंगे, होते हुए ऊपर से इस CONTACTOR में आती है पीछे की तरफ आप अगर देख पा रहे हो ये यहाँ पर आती है और उसके बाद ओवरलोड रिले से होते हुए आगे जाती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आगे जा रही है ये। तो इसी CONTACTOR के बारे में हम जानने वाले हैं इस वीडियो में, तो ये किस तरीके से वर्क करता है और किस लिए लगाया जाता है। अभी मैं इसको आपको रन करा के भी दिखाने वाला हूँ। तो जितना भी आप सिस्टम देखेंगे, यहाँ पर हीटर का है, यहाँ पर भी आपको एक CONTACTOR देखने को मिल जाएगा, ये आप सामने देख पा रहे होंगे। इसी के तरीके से ये पैन ह्यूमिडिफायर का है, यहाँ पर भी एक CONTACTOR देखने को मिल जाएगा। तो ahu के मेन पैनल में तो आप साफ नहीं देख पा रहे थे, पर इसमें आप साफ देख पाएंगे कि ऊपर की तरफ से थ्री फेज़ की सप्लाई आ रही है और उसके बाद नीचे से होते हुए निकलती है। तो ये एक स्विच की तरह काम करता है। इसके बीच में कॉइल होती है, अभी मैं दिखाऊंगा कहाँ पर रहती है, क्या होती है। तो वो कॉइल जब अंदर की तरफ पुश करती है इस वाले पोर्शन को, तो ये अंदर की तरफ चले जाता है। उसके बाद जो यहाँ पर सप्लाई आती है आर वाई बी, वो नीचे की तरफ यहाँ सप्लाई दे पाती है, जिसके बाद हमारा सिस्टम रन कर पाता है। एक तरीके से स्विच की तरह काम करता है।
तो ये तीन CONTACTOR हैं जिसमें मैंने एक, एक में पहले से ही वायर लगा के रखा हुआ है, जिससे कि मैं आपको इसको ऑन करके दिखाऊं अभी। बट उससे पहले मैं आपको इसके अंदर का पोर्शन दिखाना चाहता हूँ। तो ये रहा एक CONTACTOR. अब इसको कैसे ओपन करना है, कुछ इस तरीके से इसमें नीचे क्लिप लगा होता है, इसको आप ओपन कर सकते हैं इस तरीके से। और उसी के साथ इसका जो दूसरा साइड है उसको आप थोड़ा सा पुश करेंगे पीछे की तरफ इस तरीके से। अब ये देखिएगा, अब ये खुल चुका है। अब आराम से हम इसको निकालेंगे। तो ये है कुछ इस तरीके से इसका पोर्शन। पीछे की तरफ आप ये देख पा रहे हैं, ये वाला पोर्शन दिखाता हूँ पहले। ये इसके अंदर की तरफ एक कॉइल लगी हुई है, ये नीचे की तरफ अगर ये वाला पोर्शन भी हट जाए तो ये देखिए ये कॉइल है।
ये अंदर आप देख पा रहे होंगे ये कॉइल है जिसके अंदर करंट की सप्लाई या इलेक्ट्रिकल सप्लाई हम देते हैं और इसके अंदर एक इलेक्ट्रिकल फ्लक्स जनरेट होता है इसके अराउंड, जिसके वजह से ये इसको, ये आप देख पा रहे हैं, इसको अंदर की तरफ पुश कर पाता है। ये पोर्शन को अंदर की तरफ पुश कर पाता है ऐसे ऐसे कुछ इस तरीके से। इसके ऊपर एक स्प्रिंग लगा हुआ है जो कि इसको आगे पीछे धकेलने का काम करती है। तो ये कुछ इस तरीके से इसके ऊपर बैठा रहता है और इसके चारों तरफ क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है। उसके बाद ये पोर्शन इसके ऊपर इस तरीके से बैठाया जाता है, कुछ इस तरीके से कुछ बैठाया जाता है, ऐसे बंद हो गया ये। तो ये वाला जो पोर्शन है, मैं अभी दिखाता हूँ आपको कौन सा वाला पोर्शन। ये वाला पोर्शन जब वो अंदर अभी आपको कॉइल दिखाई थी, वो जब उसके अंदर अराउंड मतलब उसके चारों तरफ क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है, तो वो इसको अंदर की तरफ खींच खींच लेती है। और वो फ्लक्स कब बनता है, जब आप इस CONTACTOR को सप्लाई देते हैं। अब वो सप्लाई देनी कहाँ पर होती है, क्योंकि यहाँ पर तो तीन सप्लाई मेन सप्लाई आएगी, यानी कि आर वाई बी आएगी, उसके थ्रू तो ये चलेगा नहीं, वो तो मोटर के लिए होती है। तो इसके लिए अलग से इसको सप्लाई दी, दी जाती है, उस कॉइल के लिए इसको अलग से सप्लाई दी जाती है। और वो कहाँ पर होती है, वो ये रही, आप देख पा रहे होंगे एक दो, ये है ऑक्सिलरी पॉइंट, ये इस CONTACTOR के लिए दिए गए हैं, ए वन ए टू, और नीचे की तरफ भी होता है किसी किसी में, ये देख पा रहे होंगे ए, ए टू। तो यहाँ पर फेज़ और न्यूट्रल दिया जाता है, जिसके वजह से जो कॉइल है उसको सप्लाई मिल पाती है। और जब उसको सप्लाई मिलती है तब उसके चारों तरफ क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है और वो इसको अंदर की तरफ पुश करती है, अंदर की तरफ पुल करती है, यानी कि खींचती है अपनी तरफ को। समझ गए होंगे आप। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकल करके कि किस तरीके से ये वर्क करता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये हमने पहले से ही न्यूट्रल और फेज़ दे रखा है इसमें। तो चलिए अब मैं आपको जल्दी से इसको दिखाता हूँ किस तरीके से वर्क करता है। तो ये रहा कुछ इस तरीके का पॉइंट, हमारे इसमें सप्लाई आ रही है, मैं डायरेक्टली इसको लगा देता हूँ इस एक्सटेंशन बोर्ड में। तो चलिए इसको निकालता हूँ आपके सामने पहले और इनको हटा देता हूँ आपके यहाँ पर से। अब आप देखिएगा, तो ये मैंने जैसे कि इसमें ये फेज़ और न्यूट्रल डाला, देखा आपने, फिर से हटाता हूँ, फिर से लगाता हूँ आपके लिए, गौर से देखिएगा, ये देखिए साइड से दिखाता हूँ आपको। तो किस इसी तरीके से ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स उसके अंदर बन रहा है कॉइल के अंदर, वो इसको पकड़ के रखता है और जैसे ही ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट में सप्लाई आना बंद हो जाती है, ये इसको छोड़ देता है कुछ इस तरीके से। और वापस अगर आपको इसको ऑन करना हो तो इस तरीके से CONTACTOR अंदर की तरफ जाएगा, यानी कि जो मैग्नेटिक फ्लश है अगर बनना स्टार्ट हो जाता है वो फिर से इसको अंदर की तरफ खींच के रखता है।
और जैसे ही आप इसको सप्लाई देना बंद कर देते हैं, ये काम करना बंद कर देता है। तो जैसे ही ये अंदर की तरफ रहता है, ये वाला पोर्शन जब अंदर की तरफ जाता है, तभी यहाँ पर से जो आर वाई बी है वो आगे की तरफ सप्लाई भेज पाते हैं। यानी कि जो मोटर होती है उसके लिए सप्लाई तभी जाएगी जब ये CONTACTOR का ये वाला पार्ट कॉइल के साथ कनेक्ट रहेगा, अंदर की तरफ चिपका रहेगा। तो कुछ इस तरीके से ये वाला CONTACTOR वर्क करता है। और हो सकेगा मैं तो अगली वीडियो में आपको एन ओ एन सी के साथ इसके कनेक्शन दिखाऊंगा वायरिंग के। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको देखना होगा तो। तो ये था कुछ CONTACTOR के ऊपर आपका बेसिक नॉलेज।
तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो ये मेरा पहला वीडियो है इलेक्ट्रिकल रिलेटेड। अगर आप इसी तरीके की और वीडियो देखना चाहते हैं HVAC टॉपिक के साथ साथ तो मेरे को कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। और वीडियो आपको कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट और लाइक ज़रूर करिएगा। और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरीके की वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।